नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ऑल Exam Guide Guru पर। दोस्तों आप देख रहे हैं free practice set paper. GK का ये practice set paper latest exam pattern पर सेट किया गया है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपके लिए पीडीएफ्स की लिंक दे दी है, आपको जो भी पीडीएफ डाउनलोड करनी है लिंक पर क्लिक करके कर सकते हैं, अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं हम ये वीडियो। देखिए आप कितना स्कोर गेन करते हैं। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। निम्न में से किस देश को वनों का देश कहा जाता है? इनमें से कौन से देश को वनों का देश कहा जाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा इनमें से कांगो को। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, वनों का देश कहा जाता है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। उत्तरी गोलार्ध की हवाएं दक्षिणी गोलार्ध में जाकर अपनी दिशा बदल लेती हैं, ये किस नियम के अंतर्गत होता है? राइट आंसर क्या है? उत्तरी गोलार्ध की हवाएं दक्षिणी गोलार्ध में जाकर अपनी दिशाएं बदल लेती हैं, ये किस नियम के अंतर्गत होता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो उत्तरी गोलार्ध की हवाएं दक्षिणी गोलार्ध में जाकर अपनी दिशा बदल लेती हैं, ये फेरल के नियम के अनुसार होता है। ऑप्शन नंबर फेरल का नियम सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सी नदी केरल में प्रवाहित होती है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? इनमें से कौन सी नदी केरल में प्रवाहित होती है? राइट आंसर क्या है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा पेरियार नदी जो है केरल में प्रवाहित होती है। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। मॉडर्न फूड इंडस्ट्रीज को निम्न में से किसने खरीद लिया था? ये एक कंपनी है, फूड की कंपनी है। मॉडर्न फूड इंडस्ट्रीज को इनमें से किसने खरीद लिया था? तो Hindustan Lever Limited, option number B इस प्रश्न के लिए। मॉडर्न फूड इंडस्ट्रीज को निम्न में से किसने खरीदा था? तो हिंदुस्तान लीवर लिमिटेड ने खरीदा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, पोटेंशियल एनर्जी को हिंदी में क्या कहा जाता है? राइट आंसर क्या है? पोटेंशियल एनर्जी को हिंदी में क्या कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा पोटेंशियल एनर्जी को हिंदी में स्थितिज ऊर्जा कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ब्रह्मांड संबंधी अध्ययन को निम्न में से क्या कहा जाता है? राइट आंसर क्या है? ब्रह्मांड संबंधी अध्ययन को निम्न में से क्या कहा जाता है? राइट आंसर क्या है? तो ब्रह्मांड से संबंधित अध्ययन की जानकारी के लिए option number cosmology, option number D यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, कॉस्मोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, चिंपैंजी में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? क्या उत्तर हो जाएगा? चिंपैंजी में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा चिंपैंजी में 48 गुणसूत्र होते हैं। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, 48 प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर।
गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीतने वाले प्रथम भारतीय निम्न में से कौन थे? गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीतने वाले प्रथम भारतीय निम्न में से कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा option number B, A R Rahman प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय इसमें से कौन थे? Right answer A R Rahman प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश में स्थित फतेहपुर सीकरी को किस वर्ष यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया? उत्तर प्रदेश में जो फतेहपुर सीकरी है उसको किस वर्ष यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा 1986, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में स्थित फतेहपुर सीकरी को 1986 में यूनेस्को में शामिल किया गया। Right answer option number B प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, सैयद वंश का संस्थापक खिज्र खां निम्न में से किसका सेनापति था? सैयद वंश का संस्थापक खिज्र खां निम्न में से किसका सेनापति था? राइट आंसर क्या है? तो सैयद वंश का संस्थापक खिज्र खां ऑप्शन नंबर तैमूर लंग का सेनापति था। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। Right answer option number A यहां सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। पुस्तक तारीख ए मुबारक शाही में निम्न में से किस वंश के बारे में जानकारी मिलती है? पुस्तक तारीख ए मुबारक शाही में किस वंश के बारे में जानकारी मिलती है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सैयद वंश के बारे में जानकारी मिलती है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। यूनेस्को द्वारा निम्न में से किससे विश्व का पहला अंतर्राष्ट्रीय नगर घोषित किया गया था? यूनेस्को के द्वारा विश्व में पहला अंतर्राष्ट्रीय नगर किसे घोषित किया गया? तो राइट आंसर है ऑरोविल। इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है ऑरोविल। यूनेस्को के द्वारा विश्व का पहला अंतर्राष्ट्रीय नगर घोषित किया गया। Option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के संविधान में जो उपराष्ट्रपति से संबंधित प्रावधान है वह निम्न में से किस देश के संविधान से ग्रहण किया गया है? भारत के संविधान में जो उपराष्ट्रपति से संबंधित प्रावधान है किस देश के संविधान से ग्रहण किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया गया है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, ब्लैक होल निम्न में से किसका भविष्य है? राइट आंसर क्या है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा तारे का भविष्य है black hole. Option number B प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। कंप्यूटर के आविष्कारक चार्ल्स बेबेज निम्न में से किस देश से संबंधित थे? कंप्यूटर के आविष्कारक चार्ल्स बेबेज इनमें से किस देश से संबंधित थे? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो कंप्यूटर के आविष्कारक चार्ल्स बेबेज जो हैं ऑप्शन नंबर ब्रिटेन से संबंधित हैं। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न, मनुष्य के शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा निम्न में से कितनी प्रतिशत होती है? मनुष्य के शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा निम्न में से कितने परसेंट होती है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो मनुष्य के शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा ऑप्शन नंबर 65 प्रतिशत होती है। डी ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न, गंजेपन के लिए निम्न में से कौन सा कवक उत्तरदायी है? राइट आंसर क्या है? गंजेपन के लिए निम्न में से कौन सा कवक उत्तरदायी है? राइट आंसर तो गंजेपन के लिए tinea capitis, option number C यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। गंजेपन के लिए टीनिया कैपिटिस नामक कवक जो है उत्तरदायी है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। वंदे मातरम योजना का संबंध निम्न में से किससे है? वंदे मातरम योजना का संबंध इनमें से कितने किससे है? तो राइट आंसर हो जाएगा महिलाओं से संबंधित है वंदे मातरम योजना, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। विश्व की सबसे ऊंची राजधानी बोलीविया की राजधानी है। बोलीविया की राजधानी का नाम क्या है? राइट आंसर क्या है? तो विश्व की सबसे ऊंची राजधानी बोलीविया की राजधानी है और बोलीविया की राजधानी ऑप्शन नंबर ए लापाज है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्न में से किस देश का राष्ट्रीय चिन्ह मैपल लीफ है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। मैपल लीफ किस देश का राष्ट्रीय चिन्ह है? राइट आंसर क्या है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कनाडा का राष्ट्रीय चिन्ह है maple leaf, option number C प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। खुर्दा का युद्ध निम्न में से किस वर्ष हुआ था? खुर्दा का युद्ध निम्न में से किस वर्ष हुआ था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी सत्रह सौ पंचानवे प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। खुर्दा का युद्ध निम्न में से किस वर्ष हुआ था? तो सत्रह सौ पंचानवे प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्न में से कौन सा राज्य नेपाल से सबसे लंबी सीमा साझा करता है भारत का? राइट आंसर क्या है? तो भारत का राज्य जो नेपाल से सबसे लंबी सीमा साझा करता है बिहार है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वह श्रमिक जो उत्पादन प्रक्रिया में प्रत्यक्ष रूप से संलग्न होते हैं निम्न में से किस जॉब के अंतर्गत उन्हें रखा जाता है? तो वह श्रमिक जो उत्पादन प्रक्रिया में प्रत्यक्ष रूप से संलग्न होते हैं उनको ब्लू कॉलर जॉब के अंतर्गत रखा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी समिति जनसंख्या नीति से संबंधित है? इनमें से कौन सी समिति जनसंख्या नीति से संबंधित है? तो स्वामीनाथन संबंधी स्वामीनाथन समिति जो है जनसंख्या नीति से संबंधित समिति है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष दिल्ली को एनसीआर यानी कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बनाया गया? तो दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र अर्थात एनसीआर जो है ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ इक्यानवे में बनाया गया। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, वैज्ञानिक मेंडलीफ को निम्न में से किस खोज के लिए जाना जाता है? क्या उत्तर हो जाएगा? वैज्ञानिक मेंडलीफ को किस खोज के लिए जाना जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा वैज्ञानिक मेंडलीफ को आवर्त सारणी के निर्माण के लिए। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, खोज के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, निम्न में से किसके विभाजन में अधिक समय लगता है? क्या उत्तर हो जाएगा? किसके विभाजन में अधिक समय लगता है? तो अर्धसूत्री विभाजन में अधिक समय लगता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, निम्न में से किस बीमारी का संबंध त्वचा से है? निम्न में से किस बीमारी का संबंध त्वचा से है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हर्पीज नामक रोग जो है त्वचा से संबंधित है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया, अगला प्रश्न, श्रीनगर में स्थित शालीमार बाग का संबंध निम्न में से किस मुगल शासक से है? श्रीनगर में स्थित शालीमार बाग का संबंध निम्न में से किस मुगल शासक से है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो श्रीनगर में जो शालीमार बाग है वो जहांगीर से संबंधित है। Right answer option number D यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न है, इकतीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन निम्न में से किस देश में हुआ था? इकतीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन निम्न में से किस देश में हुआ था? तो राइट आंसर है ब्राजील। प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, ये आयोजन ब्राजील में हुआ था। राइट आंसर है। तो दोस्तों ये था आपका gk प्रैक्टिस सेट पेपर। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ्स हैं, आपको जो भी लेना है ले लो। और सुबह आठ बजे से gk की लाइव क्लास होती है रोज सुबह आठ बजे से, तो आप रोज सुबह आठ बजे लाइव क्लास में भी आ सकते हैं, फ्री क्लासेस हैं। अपने दोस्तों को भी शेयर करिए, वीडियो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।